हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study Nonstop पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों इस क्लास में हम लोग इडियम एंड फ्रेजेस के टॉप 200 क्वेश्चंस करेंगे और ये जो क्वेश्चंस मैंने सेलेक्ट किए हैं ये आपके एसएससी के प्रीवियस ईयर्स में किसी ना किसी एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके आने वाले एसएससी एग्जाम के लिए, चाहे वो SSC CHSL का एग्जाम हो या CGL या MTS की कोई भी एसएससी की परीक्षा हो या कोई भी अन्य परीक्षा जहाँ पे इंग्लिश से क्वेश्चंस आएंगे, जैसे आपकी केवीएस की परीक्षा आने वाली है तो उसमें भी ये सब क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हो गए। तो इस पार्ट में हम लोग जो है 100 क्वेश्चंस करेंगे, बाकी 100 क्वेश्चंस जो है अगले पार्ट में करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले आपको दिया गया है a bad egg. A bad egg मतलब क्या हो जाएगा? अविश्वसनीय व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला है someone who regularly makes mistakes, तो ये नहीं होगा। ऑप्शन बी दिया गया है someone who is dishonest and unreliable, ऐसा व्यक्ति जो बेईमान है और अविश्वसनीय है। तो यही जो है इसका राइट आंसर है, someone who is dishonest and unreliable. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है, अब दिया गया है apple of discord. Apple of discord इसका मतलब होता है झगड़े का कारण। तो इसका जो है आपको बताना है राइट आंसर क्या हो जाएगा। Something very special, something that causes friction, ऐसा कुछ जो फ्रिक्शन यानी कि यहाँ पे हो जाएगा झगड़ा, ऐसा कुछ जो झगड़ा उत्पन्न करता है। तो यही इसका राइट आंसर है option B, something that causes friction. फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है at daggers drawn. At daggers drawn इसका मतलब हो जाएगा कटु शत्रुतापूर्ण, कटु शत्रुतापूर्ण। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डिसीविंग समबडी मतलब किसी को धोखा देना, तो ये नहीं होगा। बिटरली हॉस्टाइल, हॉस्टाइल मतलब शत्रुतापूर्ण, बिटरली हॉस्टाइल यानी कि कटु शत्रुतापूर्ण, यही जो है इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बिटरली हॉस्टाइल। फिर दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। A close shave, a close shave जिसका मतलब होता है बाल बाल बचना, बाल बाल बचना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन है a narrow escape. A narrow escape मतलब भी क्या होता है? बाल बाल बचना। तो यहाँ पे इसका यही राइट आंसर हो जाएगा ए नैरो एस्केप। फिर दोस्तों नेक्स्ट है एट सी। एट सी का मतलब क्या होता है? एट सी ये जो ईडियम है इसका मतलब होता है असमंजस में होना, असमंजस या दुविधा में होना, असमंजस या दुविधा में होना।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन है कंफ्यूज्ड या श्योर या इन शॉक या कमिटेड। तो यहाँ भी ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। एट सी मतलब कंफ्यूज्ड यानी कि असमंजस में, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर कंफ्यूज्ड। फिर दोस्तों नेक्स्ट है एबव बोर्ड। एबव बोर्ड मतलब क्या होता है? तो दोस्तों एबव बोर्ड मतलब ईमानदार, ईमानदार एवं स्पष्टवादी, स्पष्टवादी, ईमानदार एवं स्पष्टवादी। तो एबव बोर्ड मीन्स क्या हो जाएगा? ईमानदार एवं स्पष्टवादी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्मार्ट एंड डिसेप्टिव, तो ये तो होगा नहीं, डिसेप्टिव मतलब धोखा देने वाला, स्मार्ट तो ये नहीं होगा। Bold and reckless, bold and reckless भी यहाँ पे नहीं होगा। Honest and frank, option C, honest and frank मतलब स्पष्टवादी, ऑनेस्ट मतलब ईमानदार, तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा, ऑनेस्ट एंड फ्रैंक। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है at arm's length. At arm's length इसका मतलब होता है थोड़ी दूरी बना के रहना, दूरी बनाकर रखना, बनाकर रहना, दूरी बनाकर रहना। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? Checking the length of fabric नहीं होगा। As close as one can touch, इतना क्लोज होना कि कोई टच कर सके, नहीं होगा। अवॉइडिंग टू मच क्लोजनेस, बहुत ज़्यादा क्लोजनेस यानी कि नज़दीकों, नज़दीकी को अवॉइड करना, तो यही इसका राइट आंसर है, अवॉइड टू मच क्लोजनेस, बहुत ज़्यादा नज़दीकी को अवॉइड करना यानी कि थोड़ी दूरी बनाकर रहना। तो सी ऑप्शन यहाँ राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों अगला है add insult to injury. Add insult to injury इसका मतलब होता है स्थिति को और बदतर करना, स्थिति को और बदतर करना, और ख़राब करना या बदतर करना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? हर्ट समवन फिजिकली, किसी को शारीरिक रूप से चोट पहुंचाना नहीं होगा। Say words that are very offensive, ये भी नहीं होगा। Play a prank on someone नहीं होगा। Make a bad situation even worse, make a bad situation even worse यानी खराब स्थिति को और ज़्यादा बेकार करना, और यही जो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। फिर अगला है a bone of contention. A bone of contention इसका मतलब होता है झगड़े का कारण, झगड़े का जड़ या झगड़े का कारण। तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बोन्स नहीं होगा, टफ मैन नहीं होगा, कॉज ऑफ डिस्प्यूट यानी झगड़े का कारण, यही जो इसका राइट आंसर रहेगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है be at your wits end. तो दोस्तों be at your wits end इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी समस्या से व्यग्न हो जाना, किसी समस्या से व्याकुल या व्यग्न हो जाना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा? टू बी ओवरजॉयड नहीं होगा, केयरफुल थिंकिंग नहीं होगा, option C be overwhelmed with problems यानी कि किसी समस्या से व्यग्न हो जाना या व्याकुल हो जाना। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है A bull in china shop, a bull in china shop, इसका मतलब होता है बहुत अटपटा या बेढंगा, बहुत अटपटा या बेढंगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? पहला ऑप्शन है an extremely awkward clumsy person, एक बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड मतलब अटपटा और क्लमसी मतलब फूहड़ या भद्दा, पर्सन मतलब व्यक्ति। तो यही इसका राइट आंसर है, an extremely awkward clumsy person. फिर दोस्तों अगला है a needle in haystack, a needle in haystack, haystack मतलब क्या होता है? घास का ढेर। तो घास की ढेर में सुई, इसका जो है लिटरल मीनिंग हो जाएगा घास की ढेर में सुई, लेकिन जो है इसका जो इडियम है इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मतलब होता है ऐसा कुछ जो पता लगाना बहुत मुश्किल हो, ठीक है, ऐसा कुछ जो पता करना, जो पता लगाना मुश्किल हो, बहुत मुश्किल हो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? To be of minor importance नहीं होगा, to be involve in unnecessary activity नहीं होगा, to create a state of confusion भी नहीं होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा फिर something that is very difficult to locate, ऐसा कुछ जिसको पता लगाना बहुत मुश्किल हो। तो डी ऑप्शन ही यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है all and sundry, all and sundry का मतलब क्या होता है? सभी लोग शामिल, सभी लोग शामिल। पहला ऑप्शन है बाई ऑल मीन्स, गलत है, ऑल ईगर नहीं होगा, ऑल इंक्लूडेड, ऑल इंक्लूडेड मतलब सभी लोग शामिल। तो सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला है a bolt from the blue, a bolt from the blue, इसका मीनिंग होता है ऐसा कुछ, ऐसा कुछ जो अचानक हो जाए, अचानक या जो है अप्रत्याशित या अनपेक्षित, ऐसा कुछ जो अचानक हो या अनपेक्षित हो। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? समथिंग that happens suddenly, ऐसा कुछ जो अचानक हो, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है bang of the buck, bang of the buck, इसका मीनिंग क्या होता है? पैसे को बहुत महत्व देना, पैसे को बहुत महत्व देना। तो दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए सोरोफुल हर्ट नहीं होगा, डैश अगेंस्ट समथिंग नहीं होगा, लेस वैल्यू फॉर मनी नहीं होगा, मोर वैल्यू फॉर मनी, यानी पैसे को बहुत महत्व देना। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, दिया गया है bring to book, bring to book, bring to book का मतलब होता है सजा देना, सजा देना। तो पहला ऑप्शन है गिव ए प्रमोशन नहीं होगा, टू पनिश यानी कि सजा देना, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है by leaps and bounds, by leaps and bounds मतलब क्या होता है? बहुत तेजी से बढ़ना, कोई चीज बहुत तेजी से बढ़ना।
तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा? एट ए रैपिड पेस यानी बहुत तेज़ी से, तो यही जो इसका राइट आंसर है, एट ए रैपिड पेस। बाकी जो है, बाकी ऑप्शंस जो है गलत हो जाएंगे। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है bell the cat. Bell the cat मतलब क्या होता है? असंभव कार्य करना, असंभव कार्य करना। तो दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टेम सेम एनिमल्स, तो ये तो होगा नहीं। वार्न द ऑनर्स, ये भी नहीं होगा। डू द इम्पॉसिबल टास्क यानी कि असंभव कार्य को करना, और सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अब आपको सेंटेंस में दिए गए हैं अंडरलाइन करके ईडियम, तो इसका मीनिंग बताना है। Let us have all the regulations in black and white. Let us have all the regulations in black and white. Black and white का मतलब होता है लिखित रूप से, लिखित रूप से। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेंटेड इन कलर नहीं होगा, प्रिंटेड इन कलर इंक नहीं होगा, written on the black board भी नहीं होगा, इन राइटिंग यानी कि लिखित में, और यही जो है इसका राइट आंसर होगा इन राइटिंग। तो ब्लैक एंड व्हाइट मतलब क्या हो जाएगा? इन राइटिंग। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to blaze a trail. To blaze a trail, तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है? कुछ नया विकसित करना, कुछ नया विकसित करना। तो यहाँ पे देखा है टू इनिशिएट समथिंग न्यू, कुछ नया शुरू करना, और यही जो इसका राइट आंसर है टू इनिशिएट समथिंग न्यू। बाकी जो है टू कंप्लीट ए प्रोजेक्ट नहीं होगा, टू एक्ट इम्पल्सिवली नहीं होगा, to set fire to something नहीं होगा। तो ए ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा, टू इनिशिएट समथिंग न्यू। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है please come to the point, don't beat around the bush. Please come to point यानी कि मुद्दे पर आओ, don't beat around the bush. Beat around the bush का मतलब क्या होता है? मुद्दे से भटक जाना। बीट अराउंड द बुश मतलब क्या होता है? मुद्दे से भटक जाना। तो दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवॉइड द टॉपिक यानी कि टॉपिक को अवॉइड करना, और यही जो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, avoid the topic. फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to bark up the wrong tree. To bark up the wrong tree मतलब होता है गलत फहमी में होना, गलत फहमी में होना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? To be wrong about the reason for something, किसी चीज़ के कारण के बारे में गलत होना, और यही जो है इसका राइट आंसर है to be wrong about the reason for something यानी कि गलत फहमी में होना। और बाकी ऑप्शंस दिए गए हैं to bury money under a tree and forget the place, पेड़ के नीचे जो है पैसे को गाड़ देना और फिर जो है उसको भूल जाना। To be mistaken about the name of tree नहीं होगा। To eat unpalatable fruit by mistake, unpalatable मतलब बेस्वाद, तो कोई बेस्वाद फल खा लेना गलती से, तो ये तो होगा नहीं। तो ऑप्शन ए ही यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
Bite your tongue, bite your tongue, तो दोस्तों इसका मतलब होता है किसी बात को कहने से खुद को रोकना, किसी बात को कहने से खुद को रोकना, खुद को रोकना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Talk for a long time नहीं होगा। Be impossible to be understood, तो ये भी नहीं होगा। Get bristles in the mouth नहीं होगा। Stop yourself from saying something, किसी चीज़ को कहने से अपने आप को रोक लेना, ये जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है bite off more than one can chew, bite off more than one can chew, इसका मतलब होता है क्षमता से अधिक जिम्मेदारी लेना, क्षमता से अधिक जिम्मेदारी लेना। तो दोस्तों बताइए इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा। पहला ऑप्शन है to taste something while cooking, नहीं होगा। To eat quickly and run away, नहीं होगा। To take on more than one can deal with, to take on more than one can deal with, यही जो इसका राइट आंसर होगा, मतलब अपनी क्षमता से अधिक जो है ले लेना। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है back in saddle. Back in saddle मतलब क्या होता है? ड्यूटी फिर से शुरू करना, ड्यूटी फिर से शुरू करना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लर्न how to ride नहीं होगा। रिज्यूम ड्यूटी यानी ड्यूटी को फिर से शुरू करना, बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट है birds of the same feather, birds of the same feather, ये जो ईडियम है इसका मतलब होता है एक ही थाली के चट्टे बट्टे, एक ही थाली के चट्टे बट्टे, एक ही थाली के चट्टे बट्टे, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि एक ही तरह जो है नेचर होना, एक ही नेचर का होना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पीपल विथ जेनरस हार्ट नहीं होगा। To get into trouble together, साथ में जो है किसी मुसीबत में पड़ जाना नहीं होगा। To be in totally helpless condition नहीं होगा। पीपल विथ सिमिलर करेक्टर, तो ऐसे लोग जो सिमिलर करेक्टर के हैं उनको क्या कहेंगे? Birds of the same feather. तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है बेंड ओवर बैकवर्ड्स। तो दोस्तों बेंड ओवर बैकवर्ड्स इसका मतलब होता है यथासंभव प्रयास करना, यथासंभव प्रयास करना। तो पहला ऑप्शन है टू एक्सप्रेस सडन शॉक, नहीं होगा। To exert a lot effort towards some end, यही जो इसका राइट आंसर है, to exert a lot effort, बहुत ज़्यादा प्रयास करना, टूवर्ड्स सम एंड, किसी चीज़ को समाप्त करने में। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, यथासंभव प्रयास करना। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है By and large, by and large इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है सामान्य रूप से, सामान्य रूप से। ऑल इंक्लूसिव तो ये तो होगा नहीं। बाई चॉइस तो ये भी नहीं होगा। इन जनरल मतलब सामान्य रूप से, और यही जो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इन जनरल। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है be on cloud nine. Be on cloud nine का मतलब क्या होता है? बहुत अधिक खुश होना, बहुत अधिक खुश होना या जो है चरम आनंद की स्थिति में होना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? पहला ऑप्शन है to be in state of extreme happiness, यानी कि बहुत ज़्यादा खुशी की स्थिति में होना, और यही जो है इसका राइट आंसर है to be in state of extreme happiness. फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to bury the hatchet. To bury the hatchet मतलब क्या होता है? झगड़ा खत्म कर देना, झगड़ा खत्म कर देना या जो है शांति स्थापित करना। शांति दोनों एक ही बात हुई, शांति स्थापित करना यानी कि झगड़ा खत्म कर देना। तो दोस्तों यहाँ पे जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू बरी ओल्ड यूटेंसिल्स नहीं होगा, टू बरी एन एक्स नहीं होगा, टू मेक समवन हैप्पी किसी को खुश कर देना नहीं होगा, टू मेक पीस यानी कि शांति स्थापित करना, और डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है cost an arm and a leg. Cost an arm and a leg इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बहुत महंगा, बहुत महंगा। पहला option be worthy of the cost नहीं होगा, बी रेदर चीप, चीप तो नहीं होगा, बी एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव बहुत ज़्यादा महंगा होना। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर जाएगा बी एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है कुक द बुक, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बही खातों में गड़बड़ी करना, बही खातों में गड़बड़ी कर देना। तो दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू फॉल्सिफाई फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स, यानी कि बही खातों में फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स को गलत कर देना, तो यही जो इसका राइट आंसर है टू फॉल्सिफाई फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है his comments cast a slur upon the integrity of his manager. Cast a slur upon, cast a slur upon इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? इसका मतलब होता है बिगाड़ना। हिज कमेंट्स, उसके कमेंट्स ने बिगाड़ दिया द इंटीग्रिटी मतलब सत्यनिष्ठा या ईमानदारी ऑफ हिज मैनेजर। तो दोस्तों यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा? कास्ट ए स्लर अपॉन मतलब होता है प्रेज्ड मतलब प्रशंसा करना नहीं होगा, रिडीम्ड भी नहीं होगा, डैमेज्ड, डैमेज्ड मतलब बिगाड़ना। तो कास्ट ए स्लर अपॉन मतलब होता है डैमेज, तो सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है the threat of the pandemic is not just a cry in the wilderness.
तो दोस्तों a cry in the wilderness इसका मतलब क्या होता है? ऐसी चेतावनी जिस पर कोई ध्यान न देता हो, ना ध्यान देने वाली चेतावनी, ना ध्यान देने वाली चेतावनी। तो द थ्रेट ऑफ पैंडमिक यानी कि पैंडमिक की जो थ्रेट है यानी चेतावनी है, is not a not just a cry in the wilderness, मतलब वो ऐसी चेतावनी नहीं कि उस पर ध्यान न दिया जाए। तो क्या इसका आंसर हो जाएगा? स्प्रेडिंग र्यूमर्स माने अफवाहें फैलाना नहीं होगा, टीयर्स ऑफ सॉरो नहीं होगा, एंड अनहीडेड, अनहीडेड मतलब क्या होता है? असावधान, जिस पर लोग सावधानी ना बरतते हों। तो यही जो इसका राइट आंसर है, एंड अनहीडेड वार्निंग मतलब ऐसी वार्निंग जिस पर लोग सावधानी ना बरतते हों। तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। फिर दोस्तों अगला है, in our office it is the chief accountant who calls the shots. तो दोस्तों कॉल द शॉट्स इसका मतलब क्या होता है? अधिकार, अधिकार रखना, किसी चीज़ का अधिकार रखना। तो in our office is the chief accountant, हमारे ऑफिस में चीफ अकाउंटेंट है जो कि हु कॉल्स द शॉट्स, जो कि अधिकार रखते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? टू बी इन कंट्रोल या one who is keeps the secret नहीं होगा, टू बी रेशनल तार्किक होना नहीं होगा, टू बी एग्रेसिव एग्रेसिव होना नहीं होगा, टू बी इन कंट्रोल यानी कि अधिकारी होना। तो ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, the loyal watchman was cut to the quick when he was accused of theft. तो कट टू द क्विक इसका मतलब क्या होता है? दिल को चोट पहुंचाना, दिल को चोट पहुंचाना। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? The loyal watchman was cut to the quick यानी कि जो ईमानदार वॉचमैन था उसके दिल को चोट पहुंच गई। यहाँ पे जो है वॉज और कट टू द क्विक है तो यानी कि पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर है, तो दिल को चोट उसको पहुंचाई गई। The loyal watchman was cut to the quick when he was accused of theft. तो उसके दिल को चोट पहुंची जब he was accused of theft, जब उस पर चोरी का इल्जाम लगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? डिसमिस्ड नहीं होगा, इम्प्रिजन्ड नहीं होगा, सीवरली पनिश्ड भी नहीं होगा, हर्ट इंटेंसली ये जो है इसका राइट आंसर है। हर्ट इंटेंसली मतलब तीव्रता से, हर्ट मतलब चोट पहुंच जाना। तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, कम रेन और साइन, कम रेन और साइन इसका मतलब क्या होता है? चाहे जो भी हो, चाहे जो भी हो। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इन बैड वेदर नहीं होगा, इन द मानसून नहीं होगा, when it does not rain तो ये भी नहीं होगा। Option D what ever happens यानी कि कुछ भी हो, तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, the crux of the matter, the crux of the matter तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है महत्वपूर्ण बिंदु, महत्वपूर्ण बिंदु या मूल बिंदु। तो पहला ऑप्शन है द अननोन पॉइंट, नहीं होगा। द लेसर इश्यू नहीं होगा। The critical point, the critical point यानी कि महत्वपूर्ण बिंदु, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है कॉल स्पेड ए स्पेड। तो कॉल ए स्पेड ए स्पेड का मतलब क्या होता है? खरी खरी कहना, खरी खरी कहना यानी कि कोई चीज़ जैसे का तैसा कह देना, चाहे अगले को अच्छा लगे या बुरा लगे। तो खरी खरी कहना जो है इसका मीनिंग होता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Say things that are untrue and painful, तो ये नहीं होगा। Say the truth about something even if it is not pleasant, तो सच कहना किसी चीज़ के बारे में चाहे वो प्लीजेंट ना हो यानी कि अप्रिय हो, तब भी जो है सच कहना। तो यही जो है इसका राइट आंसर है। Say the truth about something, किसी चीज़ के बारे में सच कहना, even if it is not pleasant, चाहे वो प्लीजेंट ना हो यानी कि अच्छा ना हो। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to restart his cash strapped company he decided to apply for a bank loan. तो कैश स्ट्रैप्ड ये जो इडियम है इसका मतलब होता है निर्धन या बिना पैसे के, या इसका मतलब होता है गुणवत्ताहीन, गुणवत्ताहीन। To restart his cash strapped company यानी कि उसकी जो बिना पैसे की कंपनी थी उसको रीस्टार्ट करने के लिए ही डिसाइडेड, उसने डिसाइड किया to apply for a bank loan, bank loan के लिए अप्लाई करने को। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एक्सपेंडिंग नहीं होगा, इम्पावराइज्ड, यही जो इसका राइट आंसर है। इम्पावराइज्ड मतलब क्या होता है? इम्पावराइज्ड मतलब क्या होता है? निर्धन या गुणवत्ताहीन। तो यही जो इसका राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है when they read about the proposed strike of buses they said we will cross that bridge when we come to it. तो क्रॉस दैट ब्रिज, तो ये जो इडियम है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है समस्या हल करना, समस्या हल करना। When they read about the proposed strike, जब उन्होंने प्रस्तावित स्ट्राइक यानी हड़ताल के बारे में पढ़ा, ऑफ बसेस, बसेस की, they said उन्होंने कहा we will cross that bridge यानी कि हम क्या करेंगे, समस्या हल कर देंगे, when we come to it जब हम इस पर आएंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रिवेंट देम नहीं होगा, कॉल देम फॉर टास्क नहीं होगा, solve the problem, solve the problem यानी कि समस्या हल कर देना। सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है cut to the chase, cut to the chase इसका मतलब क्या होता है? केवल महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात करना, केवल महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात करना, केवल महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात करना, ये जो है इसका मीनिंग हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Talking about the important point and leaving out the detail, यानी कि डिटेल जो है छोड़ देना और केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट पर बात करना, यही जो इसका राइट आंसर है। Talking about the important point and leaving out the detail. फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है Cut the mustard, cut the mustard मतलब क्या होता है? तो इस इडियम का मतलब होता है सफल होना, किसी चीज़ में सफल होना। तो पहला ऑप्शन है टू बी पेसिमिस्ट मतलब निराशावादी होना नहीं होगा, टू सक्सीड मतलब सफल होना। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है cry over spilt milk. Cry over spilt milk मतलब क्या होता है? व्यर्थ पछताना, व्यर्थ पछताना। तो पहला ऑप्शन है cry too much over a petty issue यानी छोटे से मुद्दे पर बहुत ज़्यादा रोना। फिर देखा है regret about something that happened and can not be changed, किसी चीज़ के बारे में पछताना जो कुछ हो गया है, एंड can not be change जो कि अब बदल नहीं सकता है। तो यही इसका राइट आंसर है, regret about something that happened, किसी चीज़ के बारे में पछताना जो हो चुका है, एंड can not be change और वो बदल नहीं सकता। तो बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला है cutting corners. Cutting corners का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है कि कंजूसी करना, मतलब पैसे बचाना, ठीक है, पैसे बचाना। और पैसे कैसे बचाना? गलत तरीके से, ठीक है, गलत तरीके से पैसे बचाना, गलत तरीके से। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्पेंडिंग टू मच मनी, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना। ऑप्शन बी है सेविंग मनी यानी पैसे बचाना, मेकिंग मनी नहीं होगा, लेंडिंग मनी यानी पैसा उधार लेना। तो बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर है, सेविंग मनी। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to drag one's feet. To drag one's feet इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है निर्णय करने में देरी करना, निर्णय करने में देरी करना, करने में, निर्णय करने में देरी करना। पहला ऑप्शन है टू वॉक अनस्टीडली नहीं हुआ, to walk with a limp भी नहीं हुआ, to delay taking a decision तो निर्णय लेने में देरी करना। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है a dry run. A dry run मतलब क्या होता है? ए ड्राई रन मतलब होता है कि पूर्वाभ्यास करना, पूर्वाभ्यास करना, पहले से अभ्यास करना किसी चीज़ का। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है ए पुअर हार्वेस्ट नहीं होगा, ए रिहर्सल। रिहर्सल मतलब क्या होता है? पहले से जो अभ्यास किया जाता है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? रिहर्सल। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं a dark horse. A dark horse मतलब क्या होता है? छुपा रुस्तम, छुपा रुस्तम। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है ए वेल केप्ट सीक्रेट, तो ये नहीं हुआ। An unknown genius, an unknown genius मतलब ऐसा जीनियस जिसके बारे में किसी को पता नहीं है, यानी कि छुपा रुस्तम, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to doctor the accounts. To doctor the accounts इसका मतलब क्या होता है? खातों में हेर फेर करना, खातों में हेर फेर करना।
पहला ऑप्शन है वेरी कॉस्टली ट्रीटमेंट नहीं होगा, टू मैनिपुलेट द अकाउंट्स यानी कि खातों में हेर फेर करना, और बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला है एग ऑन। एग ऑन मतलब क्या होता है? प्रोत्साहित करना, किसी को प्रोत्साहित करना। तो क्या हो जाएगा इसका? कंटिन्यू, एग्री या इनकरेज। इनकरेज यानी प्रोत्साहित करना, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला है eat humble pie. Eat humble pie मतलब क्या होता है? गलती स्वीकार कर लेना, गलती अपनी स्वीकार कर लेना। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेक नॉइज वाइल ईटिंग, खाते समय शोर मचाना। Eat something which is not tasty नहीं हुआ। ईट लेस फूड भी नहीं हुआ। Admit that you are wrong, तो ये स्वीकार कर लेना कि आप जो है गलत हैं। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला है every cloud has silver lining. Every cloud has silver lining का मतलब क्या होता है? इसका हिंदी में मीनिंग हो जाएगा हर काली रात के बाद, हर काली रात के बाद एक उजली किरण होती है, उजली किरण होती है। अब इसका जो है मीनिंग क्या होगा? हर काली रात के बाद एक उजली किरण होती है, यानी कि हर विपरीत परिस्थिति के बाद एक जो है आशा या उम्मीद की किरण होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Something irritating is there in any joyous situation, तो ये तो होगा नहीं। ऑप्शन बी है something disheartening is there in any happy situation, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। C option something interesting is there in any colourful situation, ये भी नहीं होगा। समथिंग प्रॉमिसिंग, प्रॉमिसिंग मतलब क्या होता है? आशाजनक, यहाँ पे आशाजनक हो जाएगा। Something promising is there in any difficult situation, किसी भी डिफिकल्ट सिचुएशन में क्या होता है? कुछ ना कुछ आशाजनक होता है, और डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला है आई वॉश। आई वॉश मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है धोखा या ढकोसला। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए प्रॉब्लम मतलब समस्या नहीं होगा, ए फैक्ट नहीं होगा, सॉल्यूशन नहीं होगा, ए डिसेप्शन। डिसेप्शन मतलब क्या होता है? इसका मतलब भी धोखा या ढकोसला होता है, और यही जो इसका राइट आंसर है ए डिसेप्शन। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला है full of beans. Full of beans इसका मतलब क्या होता है? ऊर्जावान। जो व्यक्ति बहुत ऊर्जावान हो उसको क्या बोलेंगे? Full of beans. तो ऑप्शन ए ही इसका राइट आंसर है, फुल ऑफ एनर्जी, एनर्जी से भरा हुआ। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to feather one's own nest. To feather one's own nest मतलब क्या होता है? सिर्फ अपना हित देखना, सिर्फ अपना हित देखना।
तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन है मेक अदर्स लाइफ कंफर्टेबल, दूसरों की लाइफ को कंफर्टेबल बनाना, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। प्रमोट देयर ओन इंटरेस्ट, तो यही जो इसका राइट आंसर होगा, प्रमोट देयर ओन इंटरेस्ट, यानी कि केवल अपनी भलाई के बारे में सोचना। तो बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, my brother has decided to settle in Mumbai for good. For good का मतलब होता है हमेशा के लिए, हमेशा के लिए। My brother has decided to settle in Mumbai for good, यानी कि मेरे भाई ने डिसाइड कर लिया है मुंबई में हमेशा के लिए सेटल होने के लिए। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? फॉर एवर मतलब क्या होता है? हमेशा के लिए, और यही जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है, ये गया face the music. Face the music इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किए का परिणाम भुगतना, किए का परिणाम भुगतना। पहला ऑप्शन है फेस द एनिमी, यानी कि दुश्मन का मुकाबला करना, नहीं होगा। गेट एप्रिसिएशन यानी कि बड़ाई पाना, तो ये तो होगा नहीं। फेस द क्रिटिसिज्म, तो यही इसका राइट आंसर होगा, फेस द क्रिटिसिज्म यानी कि आलोचनाओं का सामना करना। तो किए का परिणाम भुगतना या जो है जो आपने किया है उसका जो है उसकी जो आलोचनाएं आ रही हैं उसका जो है सामना करना, यही जो है इसका राइट आंसर है, ऑप्शन सी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है फ्लाइंग ऑफ द हैंडल। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अचानक क्रोधित हो जाना, अचानक क्रोधित होना। पहला ऑप्शन है सडनली बिकमिंग इनरेज्ड, और यही जो इसका राइट आंसर है, सडनली बिकमिंग इनरेज्ड मतलब अचानक गुस्से में हो जाना। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है falling head over heels. Falling head over heels इसका मतलब क्या होता है? किसी के साथ गहरे प्यार में पड़ना, किसी के साथ गहरे प्यार में पड़ना, प्यार या प्रेम में पड़ना। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन है falling sorry feeling deep sympathy to the needy, नहीं होगा। फाइंडिंग फॉल्ट विथ अदर्स, ये भी नहीं होगा। Falling deeply in love with someone, किसी के प्यार में जो है गहराई से पड़ जाना, और यही जो इसका राइट आंसर है, falling deeply in love with someone. फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है feel a bit under the weather. Feel a bit under the weather इसका मतलब होता है बीमार महसूस करना, बीमार महसूस करना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू बी अनएप्रिसिएटेड नहीं होगा। टू फील सिक और अनहेल्दी, टू फील सिक और अनहेल्दी यानी कि बीमार या अस्वस्थ महसूस करना। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है Far cry from, far cry from मतलब क्या होता है? एकदम अलग होना, एकदम अलग होना, किसी चीज़ से एकदम अलग होना। पहला ऑप्शन है to be very different from, किसी चीज़ से बिल्कुल अलग होना, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, to be very different from. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है फेयर्स फेयर, फेयर फेयर, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है न्यायपूर्ण व्यवहार, न्यायपूर्ण व्यवहार। पहला ऑप्शन है फेयर कॉम्प्लेक्शन, तो ये नहीं होगा। जस्ट मतलब उचित, ट्रीटमेंट मतलब व्यवहार, और यही जो इसका राइट आंसर है जस्ट ट्रीटमेंट, यानी कि उचित व्यवहार। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है a good turn, a good turn मतलब क्या होता है? सहायतापूर्ण कार्य, सहायतापूर्ण कार्य। तो दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए लकी चांस नहीं होगा, ए ग्रेट अपॉर्चुनिटी नहीं होगा, a helpful act, option C यहाँ पे राइट आंसर, ए हेल्पफुल एक्ट यानी कि एक सहायतापूर्ण कार्य। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है the gift of the gab, इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब होता है बोलने की कुशलता। The gift of the gab मतलब बोलने की कुशलता। पहला ऑप्शन है love, loves to give gifts, नहीं होगा। Talks well and persuasively, talks well यानी कि जो अच्छे से बात करता है, एंड परसुएसिवली मतलब प्रेरक तरीके से, प्रेरक रूप से। तो जो अच्छे से बात करता है और प्रेरक तरीके से बात करता है, तो यही जो इसका राइट आंसर है, the gift of the gab. फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, अगला है my neighbour's son is very mischievous and always getting in everyone's hair. तो getting in everyone's hair इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है परेशान करना, किसी को बहुत ज़्यादा परेशान करना। तो माई नेबर सन यानी मेरे पड़ोसी का जो बेटा है, इज़ वेरी मिस्चीवियस बहुत शरारती है, and always getting in everyone's hair और सबको हमेशा परेशान करता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? थ्रोइंग थिंग्स एट देम, उन पर चीज़ें फेंकता है, नहीं होगा। पुलिंग देयर हेयर, ये भी नहीं होगा। इंटरटेनिंग देम, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, एनोइंग देम यानी कि उनको परेशान करता है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है give it a whirl, give it a whirl इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो इसका मतलब होता है कोशिश करना, कोशिश करना। पहला ऑप्शन है to be engaged in cheating, cheating में इंगेज रहना। टू कंप्लीटली डिस्ट्रॉय समथिंग, किसी चीज़ को नष्ट कर देना पूरी तरह से। अटैच और क्रिटिसाइज समवन, तो ये भी नहीं होगा। टू ट्राई आउट समथिंग, किसी चीज़ को जो है ट्राई करना, और डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है give someone the cold shoulder, give someone the cold shoulder मतलब क्या होता है? अनदेखा करना, अनदेखा करना।
पहला ऑप्शन है पैम्पर समवन, नहीं होगा। डू समथिंग पॉइंटलेस, तो ये भी नहीं होगा। इग्नोर समवन यानी कि किसी को अनदेखा करना, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है go down in flames, go down in flames, इसका मतलब होता है शानदार ढंग से विफल हो जाना, शानदार ढंग से, शानदार ढंग से विफल यानी कि फेल हो जाना, विफल हो जाना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्रैश लैंड एंड एरोप्लेन नहीं होगा। फेल कंप्लीटली यानी पूरी तरीके से फेल हो जाना, और यही जो इसका राइट आंसर यहाँ पे हो सकता है। और गो डाउन इन फ्लेम्स का मतलब जो है नष्ट हो जाना भी होता है, ठीक है, पूरी तरह से नष्ट हो जाना। तो फिलहाल यहाँ पे ऑप्शन जो है फेल कंप्लीटली ये जो है सही हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला है ग्रीन थंब। ग्रीन थंब का मतलब क्या होता है? बागवानी में कुशल। जो बागवानी में कुशल होता है उसको क्या बोलेंगे? ग्रीन थंब, बागवानी में कुशल। पहला ऑप्शन है to have talent in gardening, यही जो है इसका राइट आंसर है, to have talent in gardening यानी कि गार्डनिंग या बागवानी का टैलेंट होना। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to grease the palm, to grease the palm, तो इसका मतलब होता है रिश्वत देना, रिश्वत देना, किसी को रिश्वत देना, to grease the palm. To give support नहीं हुआ। टू ब्राइब समवन यानी किसी को रिश्वत देना, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है go off at a tangent, go off at a tangent इसका मतलब होता है मुद्दे से भटक जाना, मुद्दे से भटक जाना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Go on at great length नहीं होगा। चेंज द सब्जेक्ट इमीडिएटली यानी कि किसी विषय को तुरंत बदल लेना, चेंज द सब्जेक्ट इमीडिएटली, और यही जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है have you heard the news that Hema is looking for greener pastures. तो दोस्तों लुकिंग फॉर ग्रीनर पास्चर्स इसका मतलब क्या होता है? लुक फॉर ग्रीनर पास्चर्स इसका मतलब होता है नए अवसरों की खोज करना, नए अवसरों की खोज करना, नए अवसरों की खोज करना। Have you heard the news, क्या तुमने न्यूज़ सुना है दैट कि Hema is looking for greener pastures, कि हेमा जो है नए अवसरों की खोज कर रही है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? हैज बीन ट्रांसफर्ड नहीं होगा। एक्सप्लोरिंग न्यू अपॉर्चुनिटीज, यही जो इसका राइट आंसर है। एक्सप्लोरिंग मतलब पता लगाना, न्यू अपॉर्चुनिटीज, तो बी ऑप्शन यहाँ पे नई अपॉर्चुनिटीज का पता लगाना या खोज करना। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है It took Rohan a long time to get the hang of the machine in the new factory. तो दोस्तों यहाँ पे दिया गया है get the hang of. Get the hang of मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि ये सीखना कि कैसे प्रयोग करें, किसी चीज़ को प्रयोग करना सीखना, प्रयोग करना सीखना, किसी चीज़ को प्रयोग करना सीखना। तो it took Rohan a long time, Rohan को लंबा समय लगा, to get the hang of यानी कि प्रयोग करना सीखने में, of the machine in the new factory, नई फैक्ट्री में जो मशीनें हैं उनको कैसे जो है प्रयोग करना है उसको सीखने में रोहन को लंबा समय लगा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्लियर एंड ड्राई नहीं होगा, ब्रिंग समवन टू रन नहीं होगा, लर्न हाउ टू यूज ये सीखना कि कैसे यूज करना है। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है गो गेटर। गो गेटर मतलब क्या होता है? तेजी से तरक्की करने वाला, तेजी से तरक्की करने वाला, या जो है बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी व्यक्ति जो होता है उसको भी कहते हैं गो गेटर। तो पहला ऑप्शन है ए रियल अचीवर, और यही जो इसका राइट आंसर है ए रियल अचीवर, जिसने वास्तविक रूप से अचीव किया हो, तरक्की की हो, तो तेजी से तरक्की करने वाला, यही जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है get someone's goat. Get someone's goat इसका मतलब क्या होता है? किसी को बहुत परेशान करना, बहुत परेशान करना। पहला ऑप्शन है टू चीट समवन, किसी को धोखा देना, टू हर्ट समवन, किसी को चोट पहुंचाना नहीं होगा, टू इरिटेट समवन, किसी को बहुत ज़्यादा इरिटेट करना, चिढ़ाना या परेशान करना। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है, टू इरिटेट समवन। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है get the ball rolling. Get the ball rolling, तो गेट द बॉल रोलिंग का मतलब क्या होता है? शुरू करना, शुरू करना, किसी चीज़ को शुरू करना। पहला ऑप्शन है टू स्पिन द बॉल, नहीं होगा। टू चीयर समवन अप, ये भी नहीं होगा। टू स्टार्ट डूइंग समथिंग, किसी चीज़ को करना शुरू करना, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, टू स्टार्ट डूइंग समथिंग। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है to have X on one's face. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब हो जाता है शर्मिंदा होना, शर्मिंदा होना। पहला ऑप्शन है to be embarrassed because of one's action, तो कोई अगर अपने कार्यों से जो है शर्मिंदा हो जाए तो यही जो है इसका राइट आंसर है, टू बी एम्बेरेस्ड, एम्बेरेस्ड हो जाना बिकॉज ऑफ वंस एक्शन, यानी अपने कार्यों से। तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अब दिया गया है Pradeep was so tired that he hit the sack as soon as possible. Hit the sack मतलब क्या होता है? सोने जाना, सोने चले जाना।
तो पहला ऑप्शन है लेफ्ट वर्क यानी कि काम छोड़ दिया, वेंट टू बेड यानी कि सोने चला गया। Pradeep was so tired, Pradeep जो है बहुत थका था, that he hit the sack कि वो जो है सोने चला गया एज सून एज पॉसिबल यानी कि जितनी जल्दी संभव हो सका। तो वेंट टू बेड यानी कि सोने चला गया। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगले हैं हैंडल विथ किड ग्लव्स। तो दोस्तों हैंडल विथ किड ग्लव्स इसका मतलब होता है अत्यधिक परवाह करना, किसी की बहुत ज़्यादा परवाह करना, अत्यधिक परवाह करना। पहला ऑप्शन है to treat someone with extremely care, यानी किसी के साथ जो है व्यवहार करना बहुत ज़्यादा परवाह के साथ, और यही जो है इसका राइट आंसर है to treat someone with extremely care. फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है हैंड इन ग्लव। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी गलत काम में सहयोगी होना, किसी गलत काम में सहयोगी होना। तो दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन है working together in the same office, same office में जो है साथ में काम करना नहीं होगा। वेयरिंग ग्लव्स वाइल वर्किंग नहीं हुआ। In partnership for something dishonest, तो पार्टनरशिप में होना किसी चीज़ के लिए जो कि डिसऑनेस्ट हो यानी कि बेमानीपूर्ण हो, तो यही जो इसका राइट आंसर होगा, in partnership for something dishonest. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है have one's hands full. Have one's hands full इसका मतलब क्या होता है? बहुत व्यस्त होना, बहुत ज़्यादा बिजी होना, बहुत व्यस्त होना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? To be very clumsy. Clumsy मतलब क्या होता है? अनाड़ी या फूहड़ तो या भद्दा, तो ये तो होगा नहीं यहाँ पे। टू बी वेरी बिजी यानी बहुत व्यस्त होना, और यही जो है इसका राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है हेड इन द क्लाउड्स। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ख्याली पुलाव पकाना। ख्याली पुलाव पकाना का मतलब आप जानते हैं कि बेकार की जो है कल्पनाएं करते रहना या दिन में सपने देखना, ख्याली पुलाव पकाना। पहला ऑप्शन है टू बी वेरी टॉल, बहुत लंबा होना नहीं होगा। टू फील गिडी यानी कि चक्कर आना नहीं होगा। टू बी वेरी लेजी ये भी नहीं होगा। टू डे ड्रीम यानी कि दिन में सपने देखना, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है hanging by a thread. Hanging by a thread इसका मतलब होता है खतरनाक परिस्थिति में होना, खतरनाक परिस्थिति में होना। तो बताइए जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। पहला ऑप्शन है इन ए सॉरी और हम्बल स्टेट, तो ये नहीं होगा। बी एक्सट्रीमली वीक, ये भी नहीं होगा। Unable to act as desired नहीं होगा। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा be in a dangerous situation यानी कि खतरनाक स्थिति में होना। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है Hang up your boots, hang up your boots, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है संन्यास ले लेना, संन्यास ले लेना यानी कि कोई जो है काम करना छोड़ देना। टू बी रिजेक्टेड यानी कि रिजेक्ट हो जाना नहीं होगा। To take retirement, option B right answer हो जाएगा, टू टेक रिटायरमेंट। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है in the nick of the time, in the nick of the time, तो इसका मतलब क्या होता है? अंतिम समय पर, अंतिम समय पर। पहला ऑप्शन है the beginning of a month, किसी महीने के शुरुआत में नहीं होगा। ए स्पेशल ओकेजन नहीं होगा। At the last possible moment यानी कि बिल्कुल अंतिम क्षण में, तो सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है in the pink, in the pink मतलब होता है अच्छा स्वास्थ्य होना, अच्छा स्वास्थ्य होना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? इन पिंक ड्रेस नहीं होगा, इन द लाइमलाइट नहीं होगा, इन हैप्पी मूड ये भी नहीं होगा, इन गुड हेल्थ यानी कि अच्छे स्वास्थ्य में होना। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है the abrogation of article 370 was achieved in the teeth of tough resistance. तो दोस्तों यहाँ पे जो है इन द टीथ ऑफ, ये जो इडियम है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है के विरोध में, के विरोध में। द एब्रोगेशन मतलब हटाना, ऑफ आर्टिकल 370 यानी 370 जो अनुच्छेद है उसको हटाना, वॉज अचीव्ड, अचीव किया गया in the teeth of tough resistance यानी कि कड़े प्रतिरोध के बीच में। ठीक है, तो यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए दिया गया है इन डायरेक्ट अपोजिशन टू, और यही जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इन डायरेक्ट अपोजिशन टू। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है in a pickle, in a pickle मतलब क्या होता है? इसका मतलब भी होता है कठिन परिस्थिति में होना, कठिन परिस्थिति में होना, कठिन परिस्थिति में होना या समस्या में होना। पहला ऑप्शन है इन जुबिलेशन नहीं होगा, इन डीप सॉरो भी नहीं होगा, इन ट्रबल यानी कि कष्ट में होना, और यही जो है इसका राइट आंसर होगा इन ट्रबल। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है Annie jumped the gun and announced their plans at the dinner table. तो jump the gun, jump the gun ये जो इडियम है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है शीघ्रता से कार्य करना, शीघ्रता यानी कि जल्दी से कार्य करना, शीघ्रता से कार्य करना।
Any jump the gun, any मतलब यहाँ पे हो जाएगा सभी लोगों ने, सभी ने, सभी ने शीघ्रता से कार्य किया। एंड अनाउंस्ड, और अनाउंस किया देयर प्लान्स, अपने प्लान्स का, एट देयर डिनर टेबल, अपने डिनर टेबल पर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एट क्विकली यानी जल्दी से खा लिया, तो ये तो होगा नहीं। स्टार्टिंग शूटिंग भी नहीं होगा। और एक्टेड हैस्टली, एक्टेड हैस्टली मतलब शीघ्रता से कार्य किया, और सी ऑप्शन ही यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब दिए गए हैं jump on the bandwagon, jump on the bandwagon, इसके लिए हिंदी में मीनिंग हो जाएगा बहती गंगा में हाथ धोना, बहती गंगा में हाथ धोना, हाथ धोना, बहती गंगा में हाथ धोना। अब बहती गंगा में हाथ धोने का मतलब क्या है कि चीज़ें आपके फेवर में हैं और उस समय काम करना, यानी कि जो है आपको उम्मीद है कि सफल आप होंगे ही होंगे और उस समय जो है काम करना, ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व होना जिसमें जो है सफलता आपकी निश्चित हो। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, do an activity that is fun, ऐसी एक्टिविटी करना जो कि फन हो। फिर दिया गया है get engaged in activity that is very important, तो ये भी नहीं होगा। Because circumstances forces you to, ये भी नहीं होगा। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, get involve in an activity because it is likely to succeed, तो ऐसी एक्टिविटी में शामिल हो जाना जिसमें जो है सफल होना ही है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है to have a jaundiced eye, इसका मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है पूर्वाग्रह से ग्रसित होना, पूर्वाग्रह से ग्रसित होना, ग्रसित होना यानी कि पहले से कुछ मान के चलना कि ऐसा ही है, और खासतौर से निगेटिव सेंस में पूर्वाग्रह से ग्रसित होना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, टू बी वेरी प्लीज्ड यानी कि बहुत ज़्यादा खुश होना नहीं होगा। टू हैव येलोइश आई ये भी नहीं होगा। टू बी प्रेजुडाइज्ड, यही जो इसका राइट आंसर है, टू बी प्रेजुडाइज्ड मतलब पूर्वाग्रह से ग्रसित होना, और सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब दिया गया है a kick in the teeth, a kick in the teeth, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जबरदस्त झटका, जबरदस्त झटका या मुंह पर तमाचा, या जो है मुंह पर तमाचा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक ग्रेव सेटबैक, ग्रेव मतलब गंभीर, सेटबैक मतलब झटका, और यही जो है इसका राइट आंसर है, ए ग्रेव सेटबैक। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अब दिए गए kith and kin, kith and kin, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है पारिवारिक रिश्ते, पारिवारिक रिश्ते। पहला ऑप्शन है फैमिली रिलेशंस यानी कि पारिवारिक रिश्ते, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला है kick up a row, kick up a row, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? तो इसका मतलब होता है बाधा डालना, बाधा डालना या अव्यवस्था फैलाना, अव्यवस्था फैलाना।
तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन है हिट समवन एंग्रीली, नहीं हुआ। कॉज ए डिस्टर्बेंस यानी कि अव्यवस्था फैलाना, और यही जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है keep your shirt on. Keep your shirt on इसका मतलब क्या होता है? गुस्सा ना करना, गुस्सा ना करना या जो है शांत रहना, शांत रहना। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू रिमेन कूल यानी कि शांत बने रहना, और यही जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, टू रिमेन कूल। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है Ashutosh kept a stiff upper lip even when he was reprimanded in the presence of clients. तो दोस्तों keep a stiff upper lip इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है भाव शून्य हो जाना, भाव शून्य हो जाना या जो है कोई अभिव्यक्ति नहीं देना। तो पहला ऑप्शन है बिहेव इंसोलेंटली। इंसोलेंटली मतलब क्या होता है? अभद्र तरीके से, तो अभद्र तरीके से व्यवहार करना, तो ये तो होगा नहीं। स्टार्टेड स्निगरिंग, स्निगरिंग मतलब ठहाका लगाना, तो ठहाका लगाना शुरू करना ये भी नहीं होगा। केप्ट शाउटिंग मतलब चिल्लाते रहना, नहीं होगा। डी ऑप्शन रिमेन्ड एक्सप्रेशन लेस यानी कि भाव शून्य हो जाना, भाव शून्य बने रहना या जो है कोई अभिव्यक्ति नहीं देना। तो डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल इसका राइट आंसर आएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है it is unfortunate that most people in the country are still living from hand to mouth. तो live from hand to mouth इसका मतलब होता है किसी तरह जीवन निर्वाह करना, किसी तरह जीवन निर्वाह करना। तो बताइए इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन है saving for the future generations यानी कि भविष्य की पीढ़ी के लिए सेविंग करना नहीं होगा। Earning wealth by selfish means यानी कि स्वार्थ के लिए जो है वेल्थ अर्निंग करना नहीं होगा। Consuming daily what little earned, जो कुछ भी थोड़ा सा अर्न किया है वो जो है कंज्यूम कर जाना डेली, और यही जो इसका राइट आंसर होगा। Consuming daily what little earned मतलब जो भी थोड़ा कुछ कमाया है वो डेली का डेली खर्चा कर देना, इसी को कहते हैं किसी तरह जीवन काटना। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है lock stock and barrel. Lock stock and barrel इसका मतलब क्या होता है? पूर्णतया, पूर्णतया। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? इमीडिएटली, पार्टली, रेयरली नहीं होगा। कंप्लीटली यहाँ पे राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी कंप्लीटली मतलब पूर्णतया। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है lend an ear. Lend an ear इसका मतलब क्या होता है? बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना।
बहुत ध्यान से सुनना। तो दोस्तों बताइए इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू पे अटेंशन टू, या टू नॉट मेक ट्रबल, या to force something to listen, या to not tell someone something. तो दोस्तों यहाँ पे पहला ऑप्शन ही राइट आंसर होगा, टू पे अटेंशन टू, यानी कि किसी चीज़ के लिए बहुत ध्यान देना या बहुत ध्यान से सुनना, लेंड ऑन ईयर। तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं और ये जो है आखिरी क्वेश्चन है आज का। दिया गया है lead someone by the nose, lead someone by the nose, इसका मतलब क्या होता है? किसी पर हावी होना, किसी पर हावी होना या किसी पर जो है गलत तरीके से नियंत्रण पा लेना, ये भी जो है इसका मीनिंग होता है, किसी पर हावी होना। पहला ऑप्शन है to do the right thing, नहीं होगा। To force someone to take the blame, ये भी नहीं होगा। टू डोमिनेट समवन, यानी किसी पर हावी होना, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और जो नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेंगे ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.